दानव सागर मन्थन के लिए उतावले हैं तो फिर हमें भी देर नहीं करनी चाहिए पक्षी राज आज्या है लक्षम पती पक्षी राज आप हमारे सुदर्शन के साथ मंदर परवत पर जाईए जो आज्या दिविश्वर हे सुदर्शन आप पक्षी राज के साथ मंदर पर जाईए और मंदर परवत को जड़ से काट दीजिए और हे पक्षी राज मंदर के जड़ से कट जाने पर आप उसे हमारे पुश्पक से बांद कर सागर तट पर ले आईए और फिर हमारे अगले आदेश की प्रतीच्छा कीजिए बैं आपके आदेश की प्रतीच्छा करूंगा दिविश्वर आप अपने कारे का शुब हरंब कीजिए बैं पुश्पक लेकर लोड़ता हूं कर दो मेंगद की प्रतीच्छा की प्रत पर पांद का शुब हरा देश्पक प्रतीच्छा वाप का शॉब हरे प्रता हूं झाल में झाल मेंगले अबस्पक की प्रता हूं झाल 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 आपको अपना मचन यहाद है देवराज आपने कहा ता सागर मंतन से जो भी निकलेगा वो आपके हमारे मत्य समानता से बाता जाएगा हमने यहीं निच्छित क्या था दानव राज और हम अब भी अपने वचन पर अडिक तो फिर ठीक है सागर मंतन का शुबारंभ होगा पक्षिराज जैसे ही मंदर प्रवत लेकर आ भाल प्रणाम सर्वेश्वाइब आपने बुलाया मुझे हाँ देवर्शी हमें आपका सहयोग चाहिए यह लक्ष्मी नाराय यह तो आपकी महानता है कि आप मेरी सेवा को सहयोग का नाम देते हैं आदेश दीजे समुद्र मन्थन होने वाला है देवर्शी समुद्र मन्थन परंतु एक समस्या है वासुकी नाग का प्रयोग दोरी के रूप में होना है और मन्थन के समय उसके मुख से ऐसी भयंकर अगनी जैसी फुंकारे निकलेंगी कि जो पक्ष उसके मुख की ओर होगा वो जुलस कर मर जाएगा ये तो सत्य है प्रभू समस्या ये है देवर्शी कि यदि दानव मरे तो दैत्य गुरु शुक्राचार्य उन्हें पुना जीवित कर देंगे और यदि देवता मरे तो उनकी संख्या कम हो जाएगी और समुद्र मन्थन संभवी नहीं हो पाएगा ये तो चिंता का विशे है देविश्वर इसकी ओर तो मेरा ध्यानी होगा इसलिए तो मैं ये चाहता हूं देवर्शी कि पाला बातते समय कुछ ऐसा हो कि वासुकी की दुम की ओर देवता हो और वासुकी के मुख की ओर दानव हो इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा कश्ट दिया नारायन नारायन आपकी लीला धन्य है प्रभशी ये केवल मेरी लीला नहीं आपकी बुद्धी की परिक्षा भी है वासुकी के मुख की ओर बस ये समझें कि ये आपके क्षमता की परिक्षा है ये आपको परिक्षा लेने में और मुझे परिक्षा देने में जो अनन्द आता है उसका अनुमान केवल मेरी लक्षमी माता को है क्यों माता? नारायन, नारायन नहीं देवराज, हम दुम का छोड़ पकड़ेंगे, और तुम देवतागन मुख की ओर रहोगे। यह नहीं हो सकता, दानव पक्ष बासुकी के मुख का छोड़ पकड़ेगा और हम दुम की ओर रहेंगे। दानाव राज ने जो कह दिया वही होगा हमारे दिर्राज के नणे भी कोई नहीं बदल सकता तो फिर समझ लो संदी समाप्त हो गई और समझोता भी तूट गिया नारायन नारायन आये दिवर्शी स्वागत है वातावरां का ताप बहुत बढ़ा हुआ दिख रहा है किस विवाद ने ताप को बढ़ा दिया है देवर्शी आप ही निर्ने कीजिए हमारा कहना है कि दानव वासुकी के मुक का छोर पकड़ेंगे और देवता दुम का छोर पर ये दानव मान ही नहीं रहे हैं इडिवर्शी समझाटे का परस्ताअफ देवराज लेकर आए थे हमने मान लिया अभरताव रख रहे है है तो देवराज क्यों नहीं मानते उच्थित है कि सरवतः उच्थित है देवराज, दानव राज का तर्फ गुद्ध संगत है। ये आप क्या कह रहें देवरशी, आप तो दानवों का पक्ष ले रहे हैं। मैं पक्ष नहीं ले रहा हूं देवराज, मैं तो वही कह रहा हूं जो न्याय संगत है। हे देवराज शरीर में मुख श्रेष्ट होता है या पाौं शत-प्रतिशत मुख वह उपर होता है उचा होता है शरीर की पहचान बताता है तो फिर तो श्रेष्ट की ओर उसी को ही होना चाहिए मैं यह कहना चाह रहा हूं दानव राज कि जिस प्रकार शरीद में मुख श्रेष्ट होता है उसी प्रकार स्रिष्ट में देवता श्रेष्ट है इसलिए वासुकी के मुख की और तो देवताओं को ही होना चाहिए कि आप हमारा पमान कर रहे हैं देवर्शे हमने देवताओं को प्रास किया है कि युद्विशेत्र में उन्हें सर जुगाने पर विवश कर दिया था कि देवता शरेष्ट थे अब नहीं है और पराजित कभी शरेष्ट नहीं हो सकता कि अब तो केवल हम शरेष्ट है उचित है, सर्वथा उचित है इस विशह पर तो मैंने भी नहीं सोचा था शेष्ट वही होता है जो विजई होता हे देलिंद, अब इस कर्टु सत्य को मान ही लीजिये कि विजई होने के कारण दानव शेष्ट हो चुके है हे दानव राज, शेष्टता की कुछ मांगे होती है और प्रथम मांग यह होती है कि उसे हमेशा शेष्ट की ओर रहना पड़ता है यह मांग तो तभी पूरी हो सकती है जब आप वासुकी के शेष्ट भाग की ओर कि यदि श्रेश्ट की यही मांग है तो हम वासुकी के मुक्ति और का पाला स्युकार करते हैं आप वास्तव में श्रेश्ट हैं दानव राज देवरिशी नारद की यही नारायन नारायन नारद के इस खेल से दानव थे अंजान जीत हुई फिर ग्यान की हार गया अग्यान सागर मन्थर के लिए दोनों दल तैयार लेकिन क्या हो पाएगा देवों का उद्धार तुम जानते हो कि वासुकी के मुख की और रहने से क्या होगा उसके मुख से ज्वला के रूप में पुंकारे निकलेंगी और तुम सब जुलस कर रहे जाओगे देवता चतुर है और नारदुन से भी अधिक चतुर उन्होंने तुम्हें श्रेश्ट कहकर तुम्हारी प्रसंचर कर दी और तुम उनके चाल में फसकर रहे गए परंतो गुरुदेव अब तो हमने उनका प्रसा मान लिया है यदि अब हमने उनका निना नहीं माना तो मारे अपनी लोग हमें संध्य की दृष्टी से देखें लगेंगे भूल मेरी थी जो मैंने तुम लोगों पर भरोसा किया मुझे स्वाइम वहां पर उपस्तित रहना चाहिए था अब क्या होगा गुरुदेव बार धनुस्य निकल चुका है कि जाओ कि जाकर मंधन आरम करो कि मुझे स्वाइन देवताउं की चक्राई है कि दृष्टी रखनी है कि जाओ कि जो आक्या जो आक्या गुरुदेव कि सर्भानु कि आग्या गुरुदेव कि सर्भानु कि समुद्र मंधन होने जा रहा है मुझे चिंता है कि देवता जितने चत्र है ताना उतने ही मुर्ख ना जहने मैं कब से उनकी मुर्खता को चत्राई में बदल लेकी चेश्टा कर रहा हूं मुझे विश्वास है कि देवता अमरत के बढ़वारे में भी चत्राई यवश्य दिखाएंगे तो फिर आपका मेरे लिए क्या देश है मैं ये कारिभार तुम्हें सौंता हूं तुम ध्यान रखोगे कि अमरत के भढ़वारे में कोई पक्षपात ना जितना अमरत देवताओं को मिलें उतना ही दानों को आप निश्चिंत रहिये गुरुदेव मेरे होते हुए कोई आसमानता नहीं हो सकती हे पक्षिराज अब परवत को उठाइए और इसे समुद्र के बीचों बीच रख दीए स्प्षिर्ण लिए्पारे में झाल दो जाल झाल झाल ये देवराज अंदर समुद्र तल में टिक नहीं पा रहा यदि इसे समुद्र के नीचे कोई ठोस वस्तु ना मिली तो ये डूप जाएगा इसे कोई ठोस साधार चाहिए तो फिर मंतन कैसे होगा देवराज कोई उपाय तो करना ही होगा हम इतने बड़े आकार की कोई ठोस वस्तु कहां ढूणने जाएंगे जिस पर मंदरा चल टिक सके मेरी तो बुद्धी काम नहीं करती हमें कोई ठोस सट्टान तो ढूणनी ही होगी यह जटल कारे तो आप देवसाओ को हिस्सु आएगा हमें अनुमति दीजिए दानवराज ठीक कह रहे हैं हमारे पास नस्ट करने को समय नहीं है चलो दानव विरो हो चुका सागर मंथन यह जटल करेंगे मंथन तो सम्बम नहीं है समुद्र मंथन यदे इतना सरल होता अम्रित का मिलना यदे इतना सहज होता दानवराज तो यह कारे कपका हो चुका होता परन्तु जैसे नागमणी को प्राप करने के लिए जोखिम झेलना पड़ता है वैसे अम्रित प्राप करने के लिए कटनाईयों से तो जुझना ही होगा परन्तु इस कटनाई का तो कोई उपाई दिखाई ने देता अपाए हैं हे देवराज छीर सागरवासी भगवान वि प्रस्तूती करनी चाहिए दर्ती से पुकार उठ रही है मुझे बुलाया जा रहा है हां कमलेन संकट बढ़ रहा है मन्थन असंभवसा लगने लगा है हम और यदि मन्थन नहीं हुआ तो जीवन संकट में घिर जाएगा डेवता अम्रिच से वंचित रह जाएंगे और दानव संस्कृती की जीत हो जाएगी परंतु ही कमलनेन मन्थन कैसे होगा मन्दराचल तो समुद्र में डूबा जा रहा है उसे इस्थिर करने के लिए कोई महान ठोस वस्तू मिलेगे कहां से भला मैं धर्ती और जीवन का पालक हूं है धर्ती और जीवन की रक्षा करना मेरा कर्तव्य है मैं मन्दराचल को अपनी पीट पर रोक लूँंगा आप मन्रचल को अपनी पीट पर रोकेंगे हाँ प्रिये मैं कूर्म का रूप धारन करूंगा यह मेरा कूर्म अवतार होगा कि दूसरा अवतार मंदर परवत मेरी पीट पर टिक जाएगा और फिर समुद्र मन्थम में कोई कठिनाई ही नहीं होगी परंतु हे कमलयन आपने तो कहा था कि आप मानव लोग पर उसी समय जाएंगे जब मानव कल्यान को कोई संकठ होगा यह तो देवताओं और दानवों का जगड़ा है इसमें हस्तक्षेप करने के लिए आपको अवतार लेने की क्या विशकता है महादेवी मैंने कहा ना कि यदि सागर मन्थन नहीं हुआ तो दानव संस्कृती जीत जाएगी और यदि दानव संस्कृती जीत गई तो सर्वप्रतम मानव संस्कृती को मिटा देगी देवता उनके आगे नहीं टिक पा रहे तो मानव कहां से ठहरेगा वो तो और भी दुर्बल है और इसी लिए ये देवताओं और दानवों के जगने से अधिक मानव कल्यान का प्रश्ण है मुझे जाना ही होगा और मैं क्या मेरे भागे में फिर वियोग के गड़िया लिखी है प्रिये वियोग के उपरांद जो मिलन होता है उसका आनंद ही कुछ और होता है वियोग तो मिलन की मिठास बहा देता है प्रिये और फिर ये वियोग इतना लंबा नहीं होगा हम शीखर फिर मिलेंगे और ये मिलन इतना सुन्दर होगा प्रिये कि आप इसे कदापी नहीं भूल पाएंगी मैं तो वियोग शब्द सुनते ही उदास हो गई थी इस बार आप मेरी भुजा में लीन अवश्य होंगी महादेवी पर आपका जन्म सागर मंथन से होगा समुद्र मंथन से जो अनमोल रत्म निकलेंगे उनी के साथ आप भी निकलेंगी है महादेवी अमरित और आप यही दो तो इस सागर मंथन की सबसे सुंदर उपलब्धियां होंगी आप प्रेम का प्रतीक है ममता का स्वरूप है और जीवन के लिए प्रेम और ममता अमरित से कम नहीं देवी सत्य पूछिये तो प्रेम और ममता तो अमरित से भी कहीं अधिक सुंदर और महान है अमरित तो केवल देवताओं के लिए होगा देवी परन्तु आप इस सागर मंथन की सबसे महान तम उपलब्धी होंगी क्योंकि आप ही मानव कल्यान का सर्वश्रेष्ट साधन बनेंगी क्योंकि आप है झाल झाल मानव के हित में सदा लेते हैं अवतार सागर मन्थन कालिया नारा यणने भार लीला धर भगवान की लीला बड़ी अनूप धरती के कल्यान को लीया कुर्म का रूप लीया कुर्म का रूप हुआ खुर्म का रूप तो मैं आ गया हूं यह कूर्म नहीं स्वयम मैं हूं मैं सागर तल में जा रहा हूं देवगन मैं मंदराचल को अपनी पीट पर धारण करूंगा कि फिर मंदराचल कदापी नहीं डूबेगा और तुम देव और दानव सरलता से सागर मंथन कर सकोगे तो बसकता है升 झाल बाल कोशद गया हूं झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो ख़स्स कर दो कर दो दो कर दो लो कि अ जो खडश से लिगार बाँ बाँ भाँ प्राचा कर दो खिए प्रबस्तों जब आगा। झाल चाल बागो जिए कुछ दिए सी puta ब anunci कि भी ओिए अगई हैं. पूर्देव सागर मंथन से अम्रित के स्थान पर विश्ट निकलाया है चार और त्राई त्राई मची हुई है देवता तो कहते थे कि सागर मंथन से जीवंदाय कमरित मिलेगा परन्तु सागर तो मिर्त्यू बाट रहा है गुर्देव इसी कारण हम वहां से भाग आए ऐसे में सागर मंथन से क्या लाब हम आप सागर मंथन में भाग नहीं लेंगे मूर्खता मत दिखाओ तुमने ये कैसे मान लिया कि सागर मन्थन से केवल अमरत निकलेगा और वो भी सबसे पहले मूर्खों इस मन्थन से अनेक ऐसे पदार्थ अनेक ऐसे रत निकलेंगे जिसकी किसी ने कलपना भी ना की हो परंतु गुरुदेव अभी तो सागर तर पर जाना मिर्क्तियों को निमंत्रन देना होगा वहाँ चार और विशैली वायों के बादल फैले हुए है और फैलते ही जा रहे है वहाँ तो खड़े रहना भी असंबह हो है ना जाने ये कैसा विश है इस विश का नाम है काल कूट और ये हला हल है परंदो तुम क्यों चिंदा करते हो मेरे पास भी संजीवनी मंत्र है और मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगा तुम सब मेरे आश्रम में ही ठेरो और इस विपत्ती के टलने की प्रतीशा तुम से अधिक तो देवता चिंतित होगे क्योंकि देवताओं के लिए मंत्रन और अमृत तुम्हारी तुलना में अधिक मात तो रखता है अब देखना है कि वो इस विपता को टालने के लिए क्या उपाय करते हैं जो आग्या गुरुदेव रख्षा कीजिए रख्षा कीजिए रख्षा कीजिए हे थिर्लो के नाथ आग की स्रिष्टी संकट में है हे विश्वश्वर सागर मन्थन से जीवन दायक अमृत के स्थान पर प्रान घा तक विश्ष निकला है स्रिष्टी में हाहा कार मचा है हे आदी प्रजापती हे देवगण जीवन को अमर बनाने के लिए मृत्यू से हर पग पर ठकराना तो अवश्ष पड़ता है इसी संघर्ष में तो जीवन का सौंदर ये नहित है जब शिशू माता के गर्व में होता है तो उसे हर क्षण मृत्यू से संघर्ष करना पड़ता है शिशू के जन्म से पूर माता भी जीवन और मृत्यू के इसी संघर्ष का अनुभव करती है परन्तु जैसे ही शिशू का जन्म होता है समस्त स्रिष्टी मुश्कोराती है यदि अम्रित की प्राप्ती इतनी सरल होती देवगन तो जीवन और मृत्यू का ये संघर्ष और उसकी ये कथा कपकी समाप्थ हो चुकी होती परन्तु हे जग्दिश्वर समुद्र में ये विश्ष आया कहां से हाँ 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 ये तो आदी प्रजापती श्री ब्रह्मा की संतान मानव का चमतकार है वो जिस वस्तु को भी अपने लिए उप्योगी नहीं समझता उसे समुद्र की गहराईयों में भैक देता है वो ये नहीं सोचता कि जो वस्तु उसके लिए हानिकारक है वो समुद्र के प्राणियों के लिए भी आनिकारक होगी मैंने तो जल मनुष्य की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए बनाया था सत्य कहा आपने है ब्रह्मा जल का तो अर्थी है जीवन परन्तु मनुष्य ने उसे व्यारत और हानिकारक वस्तुओं का भंडार बना दिया है उसी प्रदूशन ने बढ़ते बढ़ते विश का रूप धारण कर लिया है उसे एक नए एक दिन समुद्र के गर्ब से बाहर तो आना ही था थे लक्षमी नारायन क्या ये नहीं हो सकता कि विश जहां से आया है इस से उसी समुद्र में वापस फैक दिया जाए नहीं देवराज, नहीं ये समस्या का समाधान नहीं है ये तो समस्या से भागने का एका सफल प्रहत नहीं है यदि इस विश्ट को पुना समुद्र के गर्व में फैक दिया गया तो वो द्रिष्टी से ओज्छल अवश्य हो जाएगा पर उसके अस्तित्व का अंत नहीं होगा वो कल फिर समुद्र के गर्व से बाहर निकलेगा किसी और पीड़ी के लिए संकट बनेगा देवराज संकट का समाधान अगली पीड़ी के लिए छोड़ देना स्वार्थ है कुनीती है ये सरवेश्वर सागर मंथन आपके आदेश के कारण आरंभुआ था अम्रित के प्राप्ति हमारे लिए नितान तावश्चक है परंद इस विश के कारण मंथन स्थगित हो चुका है आपका आदेश अधुरा रह गया है हम मंथन करके आपके आदेश का पालन करना चाहते है परंद ये विश बाधा बन गया है देवगर्ण ये ये बहुत चटिल समस्या है और इसका समाधान केवल भोले नात कर सकते है मैं देख रहा हूँ कि इस संकट का निवारन केवल उन्ही के पास है चलिए मैं भी आप सब के साथ उनकी सेवा में चलता हूँ महादेव की जय हो मेरे अभव भाग दिया आज गयलाज धन्य हो गया आज गयलाज को त्री मूर्टी के नहीं समस्त देवताओं के भी दर्चन हो रहे है मैं आप सब को प्रणाम करता हूँ गयलाज पर आप सब का स्वागत करता हूँ हे दिवाधिदेव हे महादेव स्रिष्टी पर संकट की छाया गहरा रही है संकट हाँ भोले नात संघार करता तो आप है परंतु आज आपकी इच्छा के बिना मानव जीवन पर संघार का प्रारंब हो गया है देवता और दानव मिलकर अम्रित की प्राप्ति के लिए समुद्र मंथन कर रहे थे परंतु इस मंथन की सर्व प्रथम भेंड कालकूट विश्ट सिद्ध हुई है अब ये विश्ट समस्त स्रिष्टी के लिए संकट बना हुआ है समस्या यह है कि इस विश्ट के प्रभाव से यदि दानों की बृत्यू हुई तो दैट्य गुरू शुकराचार्य आपके देवे संज्यवनी मंत्र की शक्ति से उन्हें पुनर जीवित कर लेंगे श्री विश्टी के कृपा से देवताओं की विश्वरक्षा हो जाएगी पर इस विश्ट के दुश्प्रभाव से मेरी संतान मेरा निर्दोश मानव समाप्त हो जाएगा इसलिए मैं आपसे विनती करता हूँ कि हमारी साहता कीजिए हे महादेव कालकुट विश्व सारे विश्व को अपने लपेट में ले रहा है हम पर किरपा कीजिए इस संगहारक विश्व को नस्ट कीजिए देवराज संगहार करता तो किवल मैं हूँ विश भी मेरा ही अविशकार है विश मेरे लिए संहार करने का श्यस्त्र और किसी भी विश को नश्ट नहीं किया जा सकता है विश को रोका जा सकता है विश को सीमित किया जा सकता है विश के दुश्प्रभाव को समाप्त किया जा सकता है परन्तु विश्क को नश्च नहीं किया जा सकता है और हां देवराज संसार में काल कूठ ही एक मात्र विश नहीं है विश तो कटू वाडी में भी होता है अश्लील विचारों में भी होता है वाडी के विश को यदि कानों में ही रोक लिया जाए तो इसका प्रभाव फ्रदे तक नहीं पहुंचता और अश्रील विचारों के विष्ट को यदी मस्तिश्क में प्रवेश ना करने दिया जाए तो वह चरित को हानी नहीं पहुचा सकता जहां अमरिथ होता है वहां विश्क का होना तो स्वाभाविक है फरंतु आप धन्य है भोले ना अथ धन्य है काल कूट विश का प्रभाव तो आपके सुन्दर तर्क नहीं कम कर दिया अब शेश समस्या का समाधान भी आप ही निकालेंगे आपने सत्य कहा कि विश को नश्ट तो नहीं किया जा सकता परंतू से रोका आवश्य जा सकता है और ये कार्य केवल आप ही कर सकते हैं देवादी देव हे त्रिलो केश्वर आप सब चल कर मेरे पास आएं यहां आकर आपने मुझे पर क्रिपा की आपके आदेश का पालन करके मुझे हर्श होगा मुझे काल कूट को कहीं रोकना होगा उसकी सीमा का निर्धारन करना होगा जगत के कल्यान के लिए ये कार्य मैं आवश्य करूँगा आप चिंता ना करें मैं आपके साथ सागरतट पर चलता हूँ आपके टो हान network type और इंकलना अपके टो ना ए मुझे तर MA Pep बांचे का आपके इंकलोग नात्समार को को प्रों फार्प इंक के साथान आप आपके लिए, अ एनत्रा आपके लिंग झाल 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 अब तो संजीवनी मंत्र उनके गुरू के पास है और मित उनके हाथों में यह तो सरवनाश हो गया देवराज हमारे साथ भ्यांकर चल हुआ है अब क्या होगा हे जगदीश्वर यह तो अनर्थ हो गया दानव अमरित कलश लेकर भाग गये संजीवनी और अमरित दोनों की शक्ति पाकर तुवे समस्त स्रिष्टी का सर्वनाश कर डालेंगे असंभव यह असंभव है देवराज यदि संसार पर दानव संस्कृति का राज हो गया तो स्रिष्टी की रचना का सारा उद्देश ही समाप्थ हो जाएगा स्रिष्टी की रचना तो सुन्दर विचारों के पनपने के लिए शांती की सुगंध पहलाने के लिए और मानव को उन्नती के शिखर तक पहुँचाने के लिए की गई है नहीं देविंद्र नहीं धर्ती पर दानवी विचारों के लिए कोई स्थान नहीं है दानव संस्कृति का उत्थान स्रिष्टी के सौंदर्यकांत होगा और मैं ये कदापी नहीं होने दूँगा देविंद्र आप जिन्ता न कीजिए अम्रत पर केवल देवताओं का अधिकार है और अम्रत कलश को आप तक पहुँचाना मेरा उत्तरदाइत्व हे तिल्डो के नाथ आप चाहें तो क्या नहीं कर सकते या आशा लेकर है तो हम आपके चड़नों में उपस्थित हुए है पर देवताओं को ग्यात हो गया कि यदि हम दानव छल पर उतर आएं तो देवता हमारे आगे ठेर नहीं हैं सकते हैं छल विद्या में हम दानव देवताओं से कहीं आगे हैं हाँ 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 मुझे तो गुरुदेव ने भेजा ही इस युद्देश से से था कि मैं अम्रित को देवताओं के हातों में ना पढ़ने दूए अब ये सार अमरित हम पी जाएंगे दानव राज तक इसके एक बूंद को मितर जाएंगे चले अमरित पीकर अमर होने संजीवनी और उस पर अमरित जाशे अब हम तीनों लोकों पर छा जाएंगे देवताओं को बड़ा घमंड अपने भगवान विश्णु पर अब हम देखते हैं कि वो अभिमानी विश्णु हमारा क्या विगाड़ पाता है कि उठाओ कलाश स्वर्भानु और अम्रित का वितरन आरम करो और अम्रित का विए पाता है कर दो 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 ए सुंदरी ए मिरिग लोचिनी कुष्प की डाल से लचकते शरीर वाली चूडियां बजाती पायल जनकारती हमारे मन पर बिजली गिराती किस लोग की वासी हो तुम और क्या नाम है तुमारा मेरा नाम मोहिनी है मोहिनी नहीं मन मोहिनी कहो सुंदरी तुमने तो पहली जलक में हमारे मन मोह लिये मन करता है तुमारे चर्णों में अपना तन मन बिछा दूं तुमारी बलखाती काया पर पूरा दानव लोक लुटा दूं इतने सुंदर सुरूप से हमारे मन को छलने वाली तुमारे दर्शन पाकर हमारे नेत्र धन्य हो गए यद्यपी तुमारा आना मेरे लिए सोभग्य और गर्व की बात है परंतु मेरे सवागार की शोबा बढ़ाने का उदेश्य क्या है मैंने सुना है कि तुम दानवने अमृत प्राप्त कर लिया है तुम्हारे गुरू के पास संजीवनी मंत्र और तुम्हारे पास अमृत आप तो कोई तुम्हारे सामने सेर उठाई ने सकता शक्तिशाली को कौन प्रणाम नहीं करता इसलिए मैं तुम्हें इस दोरे सफलता पर बधाई देने आ गई ऐसे नहीं सुन्द्री ऐसे नहीं फिर कैसे हमें बधाई देना है तो तुम्हारे पॉम में बंदी जिस पाइल ने हमारे रिदय की धरकने तीवर कर दी उसी छम छम से हमें बधाई दो तुम्हारी जिस बोली ने हमारे मन की वीणा के तारों को छेड़ दिया उसी बोली द्वारा हमें बधाई दो अपने सुन्दर मुखडे को दमका के अपनी कंचन काया को लचका के हमें बधाई दो तुम जैसे महाशक्ति मान के इच्छा पूरी न करूं मुझमें ये साहस नहीं हाई आ, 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 मत्य बाने फिर काच्छा फूब, बन के किया पाप संहार अब नारी के रूप में प्रगटे जग के पालन हार देखो आज लियो हरी रूप मोहनिया जो इस जग को नाच नचाए देखो उस नटवर ने पांभी पेजनिया जनक जनाना चुमक जनाना देखो आज लियो हरी रूप मोहनिया जनक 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 जन कन गलता कामिनिया बनके रामिनी बंके छलियों को छलने को मोहक नमनी बनके जदयों को ग्या कुल कर मद माते नैनन से नैन बान मारत है आज चक्र को तज़ के देखो विश्व सजन भय आज सजनिया विश्व सजन भय जो इस जग को नाच नचाए देखो उस नटवर ने आधी पैंजनिया तिरिकित तिम ता तिम ता तिकता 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 तिरिकित तिम ता तिम ता तिकता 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 प्रेमा चूर दानव दल प्रम की लट में गुल्खे वश में कर दैत्यों को मन ही मन प्रभु हर शे योवन की ज्वाला है चित्वन की हाला है हर मन मत वाला है कुछ होने वाला है देखो सब को छकावत माया ही रनिया सब को छकावत माया ही रनिया जो इस जग को नाच न चाए देखो उस नटवर ने पांधी पैंचनिया आच लियो हरी रूप मोहनिया आच लियो हरी रूप मोहनिया सुन्दर अटी सुन्दर ए सुन्दरी अम्रित पाकर हम बहुत प्रसन थे तुमारा ये रूप तुमारा ये छल बल तुमारी ये मन को गुदगुदाती मुस्कान किसी अम्रित से कम नहीं यादि तुम ये अम्रित हमें अपने हातों से पिला दो तो इसकी मिठास और भी बढ़ जाएगी तुमारे इस पर्ष की मिठास अम्रित में घुल जाएगी तो इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा मैं आपके अग्या कैसे टाल सकती हूं दानवराज परन्तु परन्तु क्या है यह दानवराज जिस प्रकार दूप बिना च्छाओं के महत्ता नहीं होती इन बिना रात्री सुहानी नहीं लगती उसी प्रकार आपके सभा भी देवताओं बिना सूनी लग रही है देवताओं बिना भूल गए सागर मन्थन में वो आपके सहयोगे थे परन्तु वे हमारे शत्रू हैं हम उनको क्यों बुलाएं हे दानव राज आप उन्हें इसलिए बुलाएं कि वे छोटे आप महान हैं वे अन्याई हैं आप न्याई अप्रिय हैं वे छलिये हैं पर आप निश्चल हैं न्याई कहता है कि इस अम्रित पर उनका भी अधिकार है निश्चलता कहती है कि आधा अम्रित आपती हैं और आधावी महानता कहती है वे छोटों को भुला देना भी छोटा पन है एक अमल नयनी तुमने हमारे मन को हर लिया है तुम्हारी बाद डालना हमारे वश्च की बात नहीं हरशल देवताओं को बुलाया जाए हर देवताओं को भुलाया जाए हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है कि अधिशन्दृरी है अम्रित का वितरन आरंब करो है हमसे और अधिक धिरस्त न धरा जाएगा अतिति सत्कार डानव लोक की परंपरा है इस परंपरा को निभाने के लिए मैं पहले देवताओं को अम्रित पान का अवसर दूंगी कैसे तुमारी इच्छा हो कर दो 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 झाल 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 अरे ये तो देवता के वेश में दानों सौर्मानू है झाल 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 कलश्टो रिक्थ है विष्णू ने सारा अमरित देवताओं को पिला दिया छल वहाँ छल विष्णू ने एक बार फिर हमसे छल किया हमें मोहिनी बनकर ठग लिया विष्णू सावधान मैं यहां हूँ काल के तू सावधान देवराज अब कुछ नहीं हो सकता मन रहे हम अमरत पान कर चुके हैं अमरत पान हम हम सभी अमर है अब तुम तुमारे शर्ष्ट और तुमारी सेना हमारा कुछ नहीं बिगार सकते कुछ भी नहीं बिगार सकते काल के तू एक नहीं उसकी चली हारा फिर एक बार अमरत से वंचित रहा दानव का परिवार देर सही उसके यहां नहीं मगर अंधेर जो अमरत के योग है पाए देर सवेर पाए देर सवेर पाए यहां पाए श्लाव नहीं में पाए पाए लग